हेलो गाइज, वेलकम तो हिमान सोदरी यूट्यूब चैनल अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना हम आपके लिए ओटो मोबिल से एक्टर से रिलेटेड इन्फोर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं तो चलिए आज की वीडियो में हम आपको Grand Vitara CNG के बारे में बताएंगे जो हाल ही में मारुति ने लौंच की है जबरजस्ट माइलेज, बूट स्पेस और कुछ खास बाते हम आज की वीडियो में आपको डिटेल से बताएंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं CNG कारें अपने बहतरिन माइलेज के लिए जानी जाती है लेकिन इन कारों में सबसे बड़ी समस्य देखने को मिलती है वो होती है बूट स्पेस की आम तोर पर कई कारों में पीछे की तरफ बूट स्पेस में CNG स्लेंडर देखने को मिलता है जिसके चलते लोगों को लगेज रखने में समस्य होती है लेकिन मारूती सुजू की नई Grand Vitara CNG SUV के साथ ऐसा बिलकुल भी नहीं किया है मारूती सुजू की ने घरेलू बजार में आज अपनी Grand Vitara SUV को CNG Variant में लोंच किया है आकर सगलूक और बहतरीन फीचर से लेस इस SUV के सुरुवाती कीमत 12,85,000 रुपए टै की गई है इस वीडियो में हम आपको इन फीचर के बारे में बताएंगे जो की इसे और भी खास बनाते हैं सबसे पहले बता दें कि नई Grand Vitara petrol engine के साथ ही hybrid variant में भी बिक्री के लिए उपलब्द है कमपनी का दावा है कि इसका mad hybrid variant 19-21 kmpl और strong hybrid variant 27 kmpl तक का mileage देता है मुई CNG Variant को लेकर कमपनी का कहना है ये SUV 26 km per kg तक का mileage देती है इंजन समता और performance की बात करें नई मरुति Grand Vitara CNG में कमपनी ने 1.5 लिटर की समता का natural aspirated petrol engine का इस्टेमाल किया है जो की 103 BHP की power और 136 Nm का torque generate करता है मुई CNG mode में इसका power output थोड़ा कम हो जाता है और CNG mode में ये engine 87 BHP की power और 121.5 Nm का torque generate करता है इस SUV में cable 5-speed manual transmission engine का ही विकल्प मिलता है इस SUV का कमपनी ने बहतरीन design तयार किया है इसमें advanced features और तकनीक का पूरा खया लखा गया है इसमें daytime running lights के साथ projector headlamp दिया गया इसके अलावा कमपनी ने multi screen petrol CNG mode दिया गया इसके अलावा चालक इसके petrol CNG mode में change करने के लिए एक switch का इस्तेमाल कर सकता है SUV के पिछले हिस्से में strong rear design के साथ signature design का tail lamp दिया है कमपनी का दावा है कि खास SUV stance के चलते Grand Vitara UVA को बहत पसंद आईगी इसमें 17 inch का dual tone alloy wheel देखने के लिए मिलता है Grand Vitara के केबिन को भी premium बनाने में कमपनी के कोई कसन नहीं छोड़ी है इसमें dual tone interior दिया गया है जो कि इसके केबिन को अलगी लुक देता है इसके अलावा इसमें आपको smart pro plus touch screen infrared system मिल जाएगा wireless, apple carplay और android auto connectivity, suju की connect जैसे features मिलते है जैसा कि हमने आपको वीडियो में पहले बताया multi suju की Grand Vitara में कमपनी ने CNG Slender को body के नीचे position किया है जो कि पीछे वाली seats के नीचे आता है इसलिए इसमें आपको boot यानि डिगगी में परयाप्त मातरा में space मिलता है आम तोर पर CNG वाहन मालिकों के लिए इस space को लेकर बड़ी सिकायत रहती है safety के लिहाज से भी इस SUV को बहतर बनाने की पूरी कोशिश की गई है multi suju के Grand Vitara में 6 airbag, electronic brake force distribution के साथ anti-lock braking system, tire pressure monitor system, 360 degree camera, hill hold assist और ISOFIX child seat जैसे features आपको इसमें मिलते है company fitted CNG kit के अलावा इस SUV में अन्या कोई बदलाव नहीं किया गया है इस SUV में पहले की ही तरह smart pro plus touchscreen system, wireless apple carplay, android auto connectivity, suju key connect जैसे features मिलते हैं इसके अलावा digital driver display, paneromic sunroof, ambient lighting, wireless phone charger, ventilated front seats और head up display इस SUV और भी खास बनाती है तो friends इससे पहली वीडियो में हमने आपको high rider CNG के कुछ features बताये थे और इस वीडियो में हमने आपको maruti grand vitara CNG के बारे में आपको detail से बताया I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो comment में बताना चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर से कर लेना, thanks for watching कर दो shy到क ύर नता है आपको जरूर के लागना, िलिए लगूर का ओर द opens槍ान, हुएं। अझा है, आपको पक्रण के लेका पाहना, यक वीडियो बताता है